Hey everyone, welcome back to Learn Mass Communication. So इस वीडियो में हम data journalism के बारे में बात करने वाले हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है सभी स्टूडेंट्स के लिए जो Mass Communication कर रहे हैं या करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो data journalism दो शब्द हैं। data मतलब जितने भी आ, हमारा कलेक्शन होता है, जितनी भी हमारी फैक्ट्स होते हैं, जो भी data होता है उसे हम data बोलते हैं। और journalism आपका पत्रकारिता या फिर data driven journalism, ये दो शब्द हैं, ये एक ही मतलब है दोनों का। तो data journalism से हम क्या समझते हैं? वो data जिसमें से एक स्टोरी निकाल के पब्लिश की जाए उसे data journalism कहते हैं। मतलब आपके पास बहुत सारा data है, उसमें से आप एक स्टोरी कैसे निकालोगे, उस स्टोरी को निकालने के तरीके को data journalism कहते हैं। तो data journalism is journalism based on filtering and analysing large data sets for the purpose of creating and elevating a news story. Means आपके पास बहुत सारा data है, किसी क्राइम की बात कर लेते हैं, कोई क्राइम स्टोरी है, मींस uh, कितने मतलब एक साल के अंदर कितने मर्डर हुए हैं, उससे रिलेटेड आपके पास बहुत सारा data सेट है। या विमेन के साथ कोई क्राइम हुआ है, उसके पास आप, उससे रिलेटेड आपके पास बहुत सारा data सेट है। अब उसमें से आपको न्यूज़ स्टोरी निकालनी है, तो उसको आप क्या करोगे, उसको आपको फ़िल्टर करना आना चाहिए कि आपके काम का कौन सा data है उसमें से। पहले जब आप उसे फ़िल्टर करोगे, उसको एनालाइज करोगे कि इसमें से जो अच्छा है, मतलब जो आपके काम का data है, वो data आप यूज़ करके फिर एक स्टोरी प्रेजेंट करोगे, उसे हम data journalism कहते हैं। तो अब जो है, जैसे जैसे डिजिटल एरा आता जा रहा है, मतलब कुल मिलाकर आ ही गया है हमारा डिजिटल एरा, तो इसमें जो है data journalism काफ़ी ज़्यादा एक अहम जो है भूमिका निभा रहा है। इसमें हमारे पास इतना सारा data होता है, हम डेली इतना सारा data कलेक्ट करते हैं। हमारे हमारा जो जितनी बड़ी बड़ी कंपनीज़ है, गूगल है, और ये गूगल का ही वो ले लेते हैं कि गूगल हमारे पास इतना सारा data हमारा व्हाट्सएप से, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, या फिर कोई भी हम साइट, यूट्यूब है, इन सबसे हमारा data कलेक्ट कर रहे हैं। तो डेली हम कितना data कलेक्ट कर रहे हैं, दूसरों को दे रहे हैं, हमारे पास खुद कितना data दूसरों की तरफ से आ रहा है, तो ये सब data हम लोग कलेक्ट करते हैं, लेकिन हम इस data का कोई इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं अभी। और इसका जो journalism में इस्तेमाल किया जा रहा है, अगर हमारे पास कोई data कलेक्ट हुआ है, data sets हैं, उसमें से हम कोई न्यूज़ स्टोरी निकाल रहे हैं, तो उसको हम data journalism कहते हैं। मीन्स कोई रोड रॉ data है, मतलब आपको बस एक data मिल गया कि इतना क्राइम यहाँ पर हुआ है, इतना क्राइम यहाँ पर हुआ है, या फिर किसी विमेन के साथ ये क्राइम हुआ है, या फिर कहीं पर चाइल्ड अब्यूज़ हुआ है, या फिर कोई और सेट है कि इतने अर्थक्वेक्स जो है एक साल के अंदर आए हैं, या फिर फ्लडेड, अभी बीच में फ्लड या तूफ़ान वगैरह जितने भी थे आपके आ, आ रहे थे उनसे रिलेटेड कितने सालों में कहाँ कहाँ पर आए हैं, तो वो सब data जो है आपके पास है। लेकिन उस data में से आपको स्टोरी कैसे निकालनी है, उसकी जो स्टोरी आप बनाओगे, उस data को फिल्टर करके जो स्टोरी बनाओगे, उस रॉ data को फिल्टर करके एक स्टोरी का ट्रांसफॉर्मेशन दोगे, that is what data journalism is. तो the process to transform raw data into the story is a kind of refinement and transformation. तो हमारा जो मेन गोल होता है data journalism में एक वो यही होता है कि जो रॉ data है उसमें से हमें एक एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है और उससे एक हिडन स्टोरी निकाल कर एक स्टोरी पब्लिश करनी है। और यही काम होता है data journalist का। उन्हें जो data journalism का मतलब जो ये काम करते हैं उन्हें हम data journalist कहते हैं। तो चलिए, ये एक पिक्चर है जिसमें दिखाया गया है कि किस तरीके से ये काम किया जाता है। आपको data मिल गया, बहुत सारा data set है आपके पास, उसके बाद आप उस data में से फ़िल्टर करोगे, मीन्स आपके काम का data कौन सा है। फिर जो फ़िल्टर करा हुआ data आपके पास आ गया उसमें से भी आप विजुलाइज़ करोगे कि आप इसमें से क्या चीज़ इस्तेमाल कर सकते हो, और सारी चीज़ें एनालाइज करने के बाद फिर आप एक स्टोरी बनाओगे। तो ये एक पूरा प्रोसेस होता है data journalism का। तो पहले आपको फाइंड करना है वेब पे कि आपको data किस चीज़ पे स्टोरी लिखनी है, आपको किस चीज़ का data चाहिए। फिर आपने सारा data जो है आपने गूगल से, जगह जगह से, यूट्यूब से, जगह जगह से कलेक्ट करके लिया। अब data कलेक्ट करने के बाद आपने सारा जितना भी अपना एक्सेल एक्सेल सीट पे जो है अपना पेस्ट कर लिया उसके लिंक्स वगैरह। फिर आपको पता करना है कि अब उसे क्लीन कैसा करना है। तो आप फ़िल्टर लगाओगे, फ़िल्टर लगा के उसको ट्रांसफॉर्म करोगे, data को विजुलाइज़ करोगे। फिर विजुलाइज़ करने के बाद आप ये देखोगे कि आपको किस तरीके के data की ज़रूरत है। अब data फ़िल्टर तो हो गया, लेकिन वो भी तरह तरह का मतलब स्टोरी पर आया, लेकिन आपको सिर्फ क्राइम तो है उसमें, आप मतलब जैसे क्राइम की बात ले लेते हैं कि क्राइम का data आपके पास सारा है, लेकिन आपको स्टोरी लिखनी है विमेन क्राइम के ऊपर, तो आप उसको फ़िल्टर करोगे विमेन क्राइम को करके, तो विमेन क्राइम के ऊपर जितना भी है आपके पास आ जाएगा data. अब विमेन क्राइम में भी आपको सिर्फ रेप की स्टोरीज़ चाहिए, तो उसमें भी आप फ़िल्टर करोगे कि रेप की स्टोरीज़ जितनी भी हैं अब तक एक साल के अंदर, वो आप उसको फ़िल्टर आउट करके निकालोगे। तो दिस इज़ व्हाट कि विजुलाइज़ करना। फिर आपने एक स्टोरी फॉर्म कर ली, स्टोरी लिख ली, उसके बाद आप उसे पब्लिश करोगे। पब्लिश करने के बाद फिर आप जगह जगह उसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे, कौन से कौन से प्लेटफॉर्म पे आपको उसे पब्लिश करना है, कहाँ कहाँ पर आपको उसको दिखाना है। साथ में आपको ये भी ट्रैक करके रखना है कि आपकी data स्टोरीज़ जो है, मतलब जो आपने data स्टोरीज़ बनाई हैं, जो पब्लिश करी हैं, उनका कहाँ कहाँ पर किस तरीके से इस्तेमाल किया गया है। तो this is what data journalism is all about. I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। Thank you so much.